जय हिंद दोस्तों, आइए पढ़ते हैं सामान्य विज्ञान का भाग नौ। दोस्तों, इस वीडियो में ऐसे प्रश्न को शामिल किया गया है जो हमारे एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। मतलब ये जमाने बदल जाएंगे लेकिन कुछ सवालों के जवाब नहीं बदलेंगे। तो आइए शुरू से शुरू करते हैं। पीत होते हैं पीले हरे रंग का क्षारीय द्रव्य। पीत का पीएच मान होता है सात दशमलव सात। पीत स्रावित होता है यकृत द्वारा। यकृत में भविष्य के लिए भंडारित रहता है विटामिन ए। पित्त जमा होता है पित्ताशय में। हाइड्रोफोबिया रोग होता है कुत्ते के काटने से। हाइड्रोफोबिया रोग होता है विषाणु द्वारा। विषाणु की खोज किसने की थी? इवानोवस्की ने। विषाणुओं का अध्ययन क्या कहलाता है? वायरोलॉजी। रानीखेत बीमारी फैलती है वायरस द्वारा। जंतुओं में होने वाली फूट एवं माउथ रोग होता है विषाणु के कारण। कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? माइकोलॉजी। शैवालों का अध्ययन क्या कहलाता है? फाइकोलॉजी। शैवालों की कोशिका भित्ति बनी होती है सेल्यूलोज की। जीवाणु की खोज किसने की थी? ल्यूवेनहॉक ने। ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है ठोस में। ध्वनि की गति धीमी होती है हवा में। ध्वनि की चाल होती है सात सौ साठ मील प्रति घंटा। ताप बढ़ने से ध्वनि की चाल बढ़ती है। वायु है गैसों का मिश्रण। वायु उदाहरण है गैस का गैस में विलयन। हवा में ध्वनि का वेग होता है तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड। ध्वनि की तीव्रता की इकाई है डेसिबल। हवा का वाष्प घनत्व होता है चौदह दशमलव चार। प्रकाश वर्ष मात्रक है दूरी का। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है नौ दशमलव चार छः गुने दस पर पावर ग्यारह किलोमीटर या नौ दशमलव चार छः गुने दस पर पावर दस मीटर। दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई है पारसेक। जड़ों के रूपांतरण है मूली और गाजर। तने के रूपांतरण है आलू और प्याज। पिट्यूटरी ग्रंथि पाई जाती है मस्तिष्क में।
मास्टर ग्रंथि कहलाता है पिट्यूटरी, जिसे हम पीयूष भी कहते हैं। शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है पिट्यूटरी। दो वंशानुगत रोग है वर्ण अंधता एवं हीमोफीलिया। सर्वप्रथम मनुष्यों में वर्ण अंधता का वर्णन किया हेरनर ने 1876 में। एक वर्ण अंधता व्यक्ति में पहचान करने की क्षमता नहीं होती है हरा एवं लाल रंग की। थायरॉक्सिन हार्मोन स्रावित होता है थायराइड ग्रंथि से। जठर रस में पाया जाता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। लाइकेन में परस्पर सहजीवी मौजूद होते हैं कवक और शैवाल। प्रोटीन का पाचन होता है छोटी आंत में। मनुष्य में पाचन प्रारंभ होता है मुख से। पचे भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। लार में पाए जाने वाला एंजाइम टायलिन होता है। टिबिया नामक हड्डी पाई जाती है टांग में। मानव शरीर का वह अंग जिसमें हड्डी की संख्या सर्वाधिक होती है उंगलियों में। भोजन पचाने में सहायक होता है एंजाइम। एंजाइम की रचना होती है अमीनो अम्ल से। पाचन क्रिया में प्रोटीन बदल जाते हैं एमिनो अम्ल में। आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद है मल्टोज। शरीर में अमीनो अम्ल की संख्या होती है बीस। शरीर में ऊतकों का निर्माण होता है प्रोटीन से। हड्डियों और दांतों के निर्माण के लिए आवश्यक तत्व हैं कैल्शियम व फास्फोरस। भोपाल गैस कांड उन्नीस सौ चौरासी में रिसाव हुआ था मिथाइल आइसोसाइनाइड का। काला हीरा तथा काला सीसा कहते हैं क्रमशः कार्बोनेडो और ग्रेफाइट को। जीवन रक्षक हार्मोन कहते हैं एड्रीनल को। पौधे का मुख्य प्रकाश संश्लेषी अंग है पत्ती। पत्तियों का रंग हरा होता है क्लोरोप्लास्ट हरित लवक के कारण। पत्तियों का रंग पीला होता है कैरोटीन के निर्माण के कारण। पर्णहरित में उपस्थित मुख्य धातु है मैग्नीशियम। वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा संतुलित होती है प्रकाश संश्लेषण द्वारा। पेड़ व पौधे द्वारा खाना तैयार करने की प्रक्रिया कहलाती है प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है CO2, जल, क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे अधिक होती है लाल रंग के। प्रकाश संश्लेषण में ऑक्सीजन निकलता है जल से।
दोस्तों, सामान्य विज्ञान का भाग नौ समाप्त होता है और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।